हेलो टू ऑल मेरे प्यारे बच्चों। बच्चों आज हम लोग यहाँ पर एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक को लेकर के आए हैं जिसका नाम है नर्वस सिस्टम। और ये नर्वस सिस्टम हमारा Animal Physiology का एक पार्ट है, एक टॉपिक है जिसके बारे में हम लोगों को पढ़ना है। तो आज हम लोग नर्वस सिस्टम के बारे में पढ़ेंगे और ये नर्वस सिस्टम का पहला लेक्चर रहेगा जिसमें मैं आप लोगों को नर्वस सिस्टम के ओवरव्यू के बारे में समझाऊंगा। मैं यहाँ पर डायरेक्टली आपको न्यूरॉन, साइटॉन, एक्सॉन नहीं पढ़ाने वाला। इससे पहले नर्वस सिस्टम को समझने, पढ़ने से पहले हम लोग नर्वस सिस्टम के बारे में समझ लेते हैं कि नर्वस सिस्टम एक्चुअल में है क्या, नर्वस सिस्टम का काम क्या है हमारे बॉडी के अंदर, राइट। तो हेडिंग आप डाल सकते हैं छोटी सी, नर्वस सिस्टम। तो हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं आज नर्वस सिस्टम, और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक रहेगा आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, और इससे बहुत सारे क्वेश्चन फंसते हैं बच्चों, ठीक है। तो नर्वस सिस्टम है क्या, है ना। तो हम कहेंगे नर्वस सिस्टम एक ऐसा सिस्टम होता है हमारे बॉडी के अंदर जो कि काफ़ी एडवांस्ड होता है, बहुत ज़्यादा एडवांस्ड है, और ये हमारे बॉडी को हमेशा प्रिपेयर रखता है, या हम ये कह सकते हैं अवेयर रखता है। प्रिपेयर भी रखता है और अवेयर भी रखता है कि हर चीज़ों से। जैसे कि आप मान लीजिए कोई व्यक्ति या कोई दोस्त आपका आया और पीछे से आपको उस, आपके उसने हाथ, आ, अपने हाथों से आपकी आंखों को दबा दिया और पूछता है बताओ कौन है, तो आप उसकी आवाज़ से भी, अगर आपका अच्छा मित्र है तो आप उसकी आवाज़ से भी ये पता कर सकते हैं कि हाँ भाई कौन है। या कभी-कभी कोई फ्रेंड नहीं बोलता है, लोग बोलते हैं बताओ कौन पीछे है, तो हम गैस लगाते हैं कि ये हरकत कौन कर सकता है, हमारा बहुत घनिष्ठ मित्र कर सकता है। तो हमारा उस समय क्या होता है, आंख तो बंद होती है, हमको दिखाई नहीं पड़ता है, लेकिन हमारा जो नर्वस सिस्टम होता है, हमारा जो ब्रेन होता है, वो इंपल्स को पा रहा होता है। इंपल्स मीन्स रिसेप्टर्स को, रिसेप्टर्स के द्वारा इंपल्स को ले रहा होता है। मीन्स जिसने आंख बंद करी है, राइट, जिसने आंख बंद करी है उसके बारे में हम पता करने का प्रयास करते हैं बिना देखे। और ये कैसे करते हैं, ये हम अपने ब्रेन से पता करने का प्रयास करते हैं, और ब्रेन तभी काम करता है जब हम स्वस्थ हों। तो हमारे नर्वस सिस्टम के द्वारा ये इंपल्स ब्रेन में पहुंचाया जाता है कि भाई देखो किसी ने आंख बंद करी है आपकी, कौन है बताओ, और वो पूछता है कि बताओ हम कौन है, तभी आंख खोलेंगे, और फिर आप नाम लेते हैं तब वो आंख खोलता है। या कोई एक ऐसा व्यक्ति है, अनजान व्यक्ति है, आप रास्ते पे जा रहे हैं और किसी व्यक्ति ने क्या किया, चलते चलते रास्ते में आपको गाली दे दी, तो आप बर्दाश्त नहीं कर पाओगे। अगर उसने एक गाली दी तो आप उसको चार गाली दे दोगे, एक गाली के बदले चार गाली आप सुना दोगे। क्यों? क्योंकि आपका नर्वस सिस्टम काफी तेज है, आपका नर्वस सिस्टम फास्ट है। या अगर आप कुछ भी नहीं कह रहे हो तो इसका मतलब ये नहीं कि आपका नर्वस सिस्टम तेज नहीं है, नर्वस सिस्टम बढ़िया नहीं है, आप सुनकर के निकल गए, उसको छोड़ दिया कि चलो ठीक है यार तुमने गाली दे ली, अच्छी बात है, जब मेरा टाइम आएगा तब हम तुमको देखेंगे।
ठीक है, एक तो ये होते हैं। दूसरे ये होते हैं कि तुरंत क्रिया हुई और प्रतिक्रिया हमने दे दी, हमको क्रियात्मक तौर पर किसी ने गाली दी और हमको उसकी प्रक्रिया तुरंत हमने दे दी, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई गाली देने की, ठीक है, हम उसको मारने पर उतर आते हैं। या किसी ने आपके एक थप्पड़ मार दिया तो आप क्या करते हो, बदले में थप्पड़ मार देते हो कि तुमने थप्पड़ कैसे मारा। तो ये एक्शन रिफ्लेक्शन, ये भी हम लोग इसके अंतर्गत ही देखेंगे किस तरीके से चलता है। लेकिन मैं नर्वस सिस्टम के बारे में बताना चाहता हूं कि अगर बॉडी के अंदर से नर्वस सिस्टम निकाल दिया जाए, सपोज that निकाल दिया जाए या काम करना बंद कर दे, तो हमारी बॉडी जो होती है वो पैरालाइज हो जाती है। मीन्स आपने देखा होगा पैरालिसिस हो जाता है लोगों को, है ना, पैरालाइज हो जाते हैं, एक अंग काम नहीं करता, इधर का नर्वस सिस्टम काम नहीं कर रहा, ठीक है, इस साइड का peripheral nervous system काम नहीं कर रहा है, ठीक है। तो नर्वस सिस्टम भी दो टाइप का, सेंट्रल पेरिफेरल, अभी मैं बताऊंगा आगे इसी के अंतर्गत। तो कहने का मतलब समझ रहे हैं नर्वस सिस्टम क्या करता है। तो नर्वस सिस्टम हम कह सकते हैं, नर्वस सिस्टम आप लिख सकते हैं, नर्वस सिस्टम हमारी बॉडी को, हमारी बॉडी को कंट्रोल व कंट्रोल व कोऑर्डिनेट, कंट्रोल व कोऑर्डिनेट रखता है, ठीक है, या करता है। तो कंट्रोल कहने का मतलब नियंत्रण करता है। अरे भाई नियंत्रण तो कर ही रहा है, आप ऐसा थोड़ी ना है कि आप चल रहे हैं किसी रास्ते पर, ठीक है, और आगे गड्ढा है, गड्ढे में आप पैर रख देंगे, ऐसा नहीं है। हम सोच सकते हैं कि भाई आगे गड्ढा है, हमको क्रॉस करना है, ठीक है। कोऑर्डिनेशन कहने का मतलब समन्वय, समन्वय, ये आपस में समन्वय भी करवाता है। समन्वय कहने का मीनिंग ही हो गया कि क्या कर रहा है कि आपस में समन्वय, आपस में मिलीजुली भगत एक तरीके से हम कह सकते हैं। जैसे आप अपनी दोस्तों की एक टोली है, उस टोली में आपकी कम्युनिकेशन बहुत अच्छी होती है, तो कोऑर्डिनेट कर रहा है, ये कम्युनिकेट कर रहा है, हम ये कह सकते हैं। कम्युनिकेशन कहने का मतलब हमारे बॉडी के अंदर ये है, और अगर मान लो कि हमारे बॉडी को रिक्वायर्ड है भोजन की, तो ये क्या करेगा, आंत में क्षुधा को उत्पन्न करता है, that means भूख को जागृत करता है। कैसे कि भाई करता तो नर्वस सिस्टम ही है। आपको थर्स्ट लगा, प्यास लगा है, आपके यहाँ पर नेक में, इस रीजन में क्या होता है, लैरिंग्स के ऊपर आपका नेक सूखने लगता है। किसके कारण? नर्वस सिस्टम के कारण भाई, ठीक है। किचन में बहुत अच्छा खाना बनना है और बहुत अच्छी खुशबू आपके पास आई और आपने उसको इनहेल किया, और आप जैसे आप खुशबू को सूंघते हैं आप कहते हैं वाह बहुत अच्छा खाना बनना है, और आपके सलाइवा मुंह में आ जाता है। कैसे भाई? Nervous system. तो हमारे बॉडी को ये कंट्रोल भी करता है। अब देखिए सलाइवा आया लेकिन अब पड़ोस के घर में बनना है वो खाना, तो क्या आप चले जाओगे? आप, आप आपका वो परिचित भी नहीं है, तो क्या आप उसके घर चले जाओगे? नहीं। हमने उस चीज को लिया, हमारे नर्वस सिस्टम ने क्या किया, उसको इंपल्स को हमारे ब्रेन तक पहुंचाया, और वो ब्रेन हमको बताता है कि बहुत अच्छा खाना बनना है भाई, भूख लग रही है, तो भूख भी आ जाती है, सलाइवा भी निकलने लगता है, लेकिन बन कहाँ रहा है? पड़ोस के घर में, तो आप जा पाएंगे नहीं, तो कंट्रोल भी कर रहा है, आपको कंट्रोल करता है कि भाई आप वहां नहीं जा सकते, उसके जैसे खाना आप अपने घर में बनवा सकते हो, आके खाओ। तो नर्वस सिस्टम हमारी बॉडी को कंट्रोल व कोऑर्डिनेट रखता है, नियंत्रण व समन्वय करता है। इस बारे में आप याद रखिएगा। अच्छा, नर्वस सिस्टम का जो रोल होता है, अगर हम नर्वस सिस्टम के रोल की बात करें भाई, है ना, इसकी बात कर रहे हैं, अगर हम नर्वस सिस्टम के रोल की बात करें तो रोल क्या होता है एक्चुअल में इसका, तो हम कह सकते हैं कि नर्वस सिस्टम का रोल, नर्वस सिस्टम का रोल इमीडिएट, इमीडिएट, इमीडिएट मतलब तुरंत, ठीक है, इमीडिएट मतलब तुरंत, यानी फास्ट, हम कह सकते हैं फास्ट। इमीडिएट होता है यानी जो भी काम होना है तुरंत होना है। किसी ने गाली दी तो आपने तुरंत गाली दे दी, किसी ने आपको थप्पड़ मारा, पकड़ के मारने लगे उसको, तो ये सब क्या है, इमीडिएट काम कर रहा है। किसके कारण हो पाता है? नर्वस सिस्टम के कारण हो पाता है। तो नर्वस सिस्टम का रोल हमेशा इमीडिएट होता है और एग्जैक्ट होता है, ठीक है, ये गलती नहीं करता, एग्जैक्ट होता है, ठीक है, सटीक। इमीडिएट कहने का मतलब फास्ट, फास्ट, इमीडिएट, राइट, यानी कि बहुत जल्दी, और कैसा होता है, एग्जैक्ट होता है, सटीक होता है, ठीक है, सही होता है। वह शॉर्ट लिव्ड, शॉर्ट लिव्ड नहीं कम समय के लिए। ऐसा नहीं है कि आपको गुस्सा आया तो गुस्सा आता ही रहेगा। नर्वस सिस्टम के द्वारा आपको गुस्सा आया, गुस्सा जागृत की गई तो वो गुस्सा आपके अंदर बनी रहेगी, आप बस दिन भर अब मारोगे ही, ऐसा नहीं है। शॉर्ट लिव्ड होता है, शॉर्ट लिव्ड होता है। तो इसका रोल बहुत इंपॉर्टेंट है। इसका रोल कैसा होता है? इमीडिएट होता है, बहुत तेजी के साथ होता है, एग्जैक्ट होता है, सटीक होता है और शॉर्ट लिव्ड होता है कुछ समय के लिए। ये नर्वस सिस्टम का रोल हो गया, राइट। अब ये जो इंपल्स हैं, ये इंपल्स पहुंचाए कैसे जाते हैं नर्वस सिस्टम के थ्रू, है ना। लाइक मैंने यहां पर एक टर्म लिया इंपल्स, तो इन इंपल्स को, इन इंपल्स को हमारे ब्रेन तक किस तरीके से पहुंचाया जाता है, इन इंपल्स को हमारे ब्रेन तक किस तरीके से पहुंचाया जाता है, इसके बारे में समझना है। तो देखिए इंपल्स की अगर अपन लोग बात करते हैं, किसकी बात करते हैं, इंपल्स की बात करते हैं, तो impulse are conducted in form of electric impulse. यहां पर जो इंपल्स कंडक्ट किए जा रहे हैं वो इलेक्ट्रिक फॉर्म में इंपल्स के, जिस तरीके से एक वायर में इलेक्ट्रिक जारी होती है ना, इलेक्ट्रिक को कंडक्ट करते हैं, जैसे स्विच ऑन किया तो लाइट जल गई, स्विच ऑफ किया लाइट बंद हो गई। तो क्या है इसी तरह ये क्या है, इलेक्ट्रिक लाइट पहुंच रही है ना, तो इलेक्ट्रिक इंपल्स के फॉर्म में क्या हो रहा है, ये पहुंचता है। तो इंपल्स की अगर बात करें तो हम कह सकते हैं impulse are conducted in form of in form of electric electric impulse electric impulse. अच्छा, एक बात और, ये तो खास बात हो गई। एक खास बात और मैं आपको यहां पर क्लियर कर देना चाहता हूं, राइट। एक खास बात और मैं यहां पर क्लियर कर देना चाहता हूं कि जो यहां पर हम लोगों ने एंडोक्राइन सिस्टम पढ़ा था, राइट, तो एंडोक्राइन सिस्टम में भी हमने देखा था कि ये एक प्रकार का कम्युनिकेशन करता है, कोऑर्डिनेट करता है, कंट्रोल करता है बॉडी के अंदर, राइट। तो एंडोक्राइन सिस्टम भी कम्युनिकेट करता है और नर्वस सिस्टम भी क्या कर रहा है, कंट्रोल, कोऑर्डिनेट, कम्युनिकेट कर रहा है, एक तरीके से देखा जाए, बराबर। तो इन दोनों, जब ये दोनों सिस्टम आपस में काम करेंगे तब क्या होगा, तो मैं आपको समझा दूं यहां पर, जब हमारा nervous system nervous system and endocrine system endocrine system, nervous system और एंडोक्राइन सिस्टम एक साथ काम करते हैं, टुगेदर आर वर्क, एक साथ काम करते हैं, तो इस सिस्टम को हम लोग बोलते हैं इंटीग्रेटेड सिस्टम। क्या बोलते हैं? Integrating, sorry, integrating system, integrating system. Integrating system कहने का मतलब क्या होता है भाई, है ना? इंटीग्रेटिंग सिस्टम कहने का मतलब क्या होता है, एक साथ काम कैसे करेंगे। जैसे भाई हम सपोज that for example, हम एक बहुत बहुत बेसिक एग्जांपल लेते हैं, जो एग्जांपल सटीक भी है और आपको समझ में भी आएगा, क्योंकि हमारा दिमाग अधिकतर वहीं पर रहता है, मेरा नहीं रहता, आपकी जो टीन एज है इसमें कुछ ज्यादा रहता है। लेट सपोज हम क्या करते हैं कि आप समझिए इस बात को कि जब हम एडल्ट हो जाते हैं, एटीन प्लस हो जाते हैं, तो हमारे बॉडी के अंदर हार्मोनल चेंजेस होते हैं, बराबर। और फीमेल्स या मेल की हम अगर बात करें तो मेल के अंदर स्पर्म काउंट बढ़ने लगता है, स्पर्म्स का फॉर्मेशन ज़्यादा होता है, और स्पर्म का फॉर्मेशन तभी होगा जब हमको इंपल्स मिलेगा, हमारा ब्रेन कहेगा, हमारा ब्रेन जब जीएनआरएच को निकालेगा, गोनेडोट्रोपिन रिलीजिंग हार्मोन को निकालेगा, एंडोक्राइन सिस्टम के अंतर्गत आ गया ना, हाइपोथैलेमस से गोनेडोट्रोपिन रिलीजिंग हार्मोन को निकालेगा, और ये gonadotropin releasing hormone TSS FSH को निकालेगा एंटीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड से, और ये टीएसएच और एफएसएच कहां जाएगा, टेस्टिस के अंदर जाएगा, और टेस्टिस में स्पर्मेटोजेनेसिस कराएगा, और क्या बन जाएगा, स्पर्म बन जाएगा। लेकिन आप ये समझिए कि हमारा हाइपोथैलेमस क्या हर समय जीएनआरएच को निकालता रहता है, हर समय गोनेडोट्रोपिन रिलीजिंग हार्मोन को निकालेगा? नहीं, हर समय नहीं निकालता है। जब इंपल्स मिलता है, यानी कि जब स्टिमुलस मिलता है, हम कह सकते हैं जब स्टिमुलस मिलता है, स्टिमुली मिलता है, that means जब इच्छा जागृत होती है, ठीक है, जब इच्छा जागृत होती है सेक्स करने की, राइट, तब क्या होता है, हमारा हाइपोथैलेमस जीएनआरएच को निकालेगा। जीएनआरएच से जीएनआरएच क्या करेगा, एंटीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड को डिस्टर्ब करेगा। ए उठो भाई, क्या कर रहे हो, सो मत, उठो और एफएसएच और टीएसएच को निकालो, है ना, टीएसएच को निकालो। ये एफएसएच और टीएसएच जाएगा टेस्टिस के पास और स्पर्म्स का फॉर्मेशन कराएगा, टेस्टोस्टेरोन का लेवल बढ़ाएगा, है ना। तो ये क्या हो गया, ये हो गया एंडोक्राइन सिस्टम का वर्क। लेकिन ये एंडोक्राइन ने काम कब किया, जब nervous system ने इससे बोला कि अरे भाई हमारा ब्रेन ये करना चाहता है, आप काम क्यों नहीं करते हैं, तो ये काम करता है। लाइक एक तो एग्जाम्पल हो गया। दूसरा हम ये लेते हैं, मान लो हमारा लंग्स है, राइट, फॉर एग्जाम्पल ये हमारा लंग्स है और ये हमारी किडनी है, लाइक that kidney है, और हमारा हार्ट है, ये हमारा हार्ट है। लंग्स का अगर अपन लोग काम देखें, लंग्स की बात करें तो लंग्स के अंदर ब्रीदिंग होता है, that means inhalation of oxygen and exhalation of carbon dioxide. Physiology तो पढ़ रहे हैं, सब कुछ लेकर के चलना पड़ेगा भाई, पढ़ाया हुआ है मैंने। तो लंग्स के अंदर क्या हुआ, गैसेस का आदान प्रदान होता है और लंग्स के अंदर गैसेस का एक्सचेंज भी होता है। तो लंग्स के अंदर कितनी गैस एक मिनट में जाएगी, है ना, और कितनी बाहर आएगी, ये भी इंपॉर्टेंट है। तो अगर देखा जाए देखा जाए लंग्स के अंदर, तो एक मिनट में, अगर हम एक मिनट की बात करें तो एक मिनट में जो लंग्स होता है ये 12 से 16 बार, ठीक है, 12 से 16 बार क्या करता है, एयर को अंदर और बाहर निकाल सकता है, यानी कि breathe in breathe out, breathe in breathe out. ये नॉर्मल कंडीशन में जब आप बैठे होते हैं, अभी तो मैं फोर्सफुली करा रहा हूं, इंस्पिरेशन और एक्सपिरेशन फोर्सफुली करा रहा हूं, बट आप जब नॉर्मल कंडीशन में होते हैं आपका ध्यान नहीं होता, अभी आपका ध्यान चला गया होगा सांस लेने और छोड़ने में, वो नहीं, जब आप नॉर्मल कंडीशन में होते हैं एक हेल्दी पर्सन के अंदर एक मिनट में लंग्स, एक बार में एक मिनट में लंग्स 12 से 16 बार क्या करता है, ब्रीद इन ब्रीद आउट करता है, बराबर, समझ में आ रहा है। और वहीं अगर हम लोग किडनी की बात करें, किडनी की बात करें तो किडनी 500 ml, 500 ml क्या करता है, यूरिन का फॉर्मेशन करता है, 500 ml urine का फॉर्मेशन करता है। अगर अपन लोग हार्ट की बात करें, किसकी बात करें बच्चों, हार्ट की, तो हमको पता है कि एक मिनट में अगर हम देखें, एक मिनट में हम देखें तो एक मिनट में हार्ट जो होता है वो 72 से 75 बार बीट करता है, ठीक है।
Lub dub lub dub lub dub, heart beat, ये साउंड है, हार्ट साउंड है, लब डब हार्ट साउंड है। और एक बीट की अगर हम बात करेंगे तो एक बीट 0.8 सेकेंड में कंप्लीट होती है। इसमें भी दो फेजेस होते हैं, एक सिस्टोलिक और एक डायस्टोलिक। ये जब मैं आपको पढ़ाया था सर्कुलेटरी सिस्टम तो वहां पर बताया था पूरा डिटेल में, राइट। तो एक मिनट में, एक मिनट में 60 सेकेंड, राइट, 60 सेकेंड और 0.8 सेकेंड में एक बीट कंप्लीट होती है। तो करीबन करीबन एक मिनट में 72 से 75 बार एक नॉर्मल जो मेल होता है या फीमेल होती है उसका हार्ट बीट करता है। अब बात यहां पर यह आती है कि ये सारे ऑर्गन, ये सारे ऑर्गन एक दूसरे से कम्युनिकेट होते हैं, एक दूसरे से कम्युनिकेट होते हैं। ऐसा नहीं होगा कि लंग्स जो है एक मिनट में 72 से 75 बार सांस को अंदर बाहर करेगा और हार्ट जो है वो 12 से 16 बार ब्लड को पंप करेगा और किडनी जो है वो 100 एमएल या 1000 एमएल बनाएगी। मैं अभी कम की बात कर रहा हूं, ठीक है, बनाएगी। ऐसा नहीं है, ये सारे ऑर्गन एक दूसरे के ऊपर कम्युनिकेट होते हैं। अब बात आती कि ये कम्युनिकेशन बनता कैसे है। ये कम्युनिकेशन बनता है हार्मोन्स के द्वारा, और हार्मोन्स सेक्रेट होते हैं एंडोक्राइन ग्लैंड से के द्वारा कम्युनिकेट बनता है, हार्मोन्स के द्वारा। मान लो हार्मोन क्या कर रहा है, इन सबको कंट्रोल कर रहा है। सपोज that हमें ये पता ही ना चले कि लंग्स हमारा एक मिनट में 12 से 16 बार ना धड़क ब्रीदिंग और ना करके ये करीबन 20 से 22 बार कर रहा है, हमें ये पता ही ना चले, तो क्या एंडोक्राइन ग्लैंड हार्मोन सेक्रेट करेगा? यार समझो, आप एक रूम में बैठे हो, अपनी स्टडी कर रहे हो, और आपके रूम के बाहर लड़ाई हो रही है, और वो धीमे धीमे लड़ाई हो रही है, आपको आवाज नहीं आ रही है, और बाहर पूरी महाभारत खत्म हो जाए, समझ रहे हो, और आप अंदर अपने स्टडी करने में मगन हो। जब तक कोई बताएगा नहीं बाहर लड़ाई हो रही, तब तक क्या आप वहां जाएंगे? नहीं, आप अपनी पढ़ाई खत्म करेंगे और जब आपको जाना होगा तब आप जाएंगे, तब आप देखेंगे अरे यहाँ तो यार लड़ाई हो चुकी है, हमने तो मजा खराब कर दिया, मतलब हम मजा नहीं ले पाए। कुछ मजा भी लेने जाते हैं हम साथी, लड़ाई में ज़्यादा कुछ मजा आता नहीं है, लेकिन वो वाली लड़ाई अच्छी लगती है जिसमें खूना कच्चर ना हो, है ना। तो फिलहाल तो अवॉइड करें अधिकतर। तो मेरा कहने का मतलब ये है बच्चों कि अगर जब तक हमारे ब्रेन को ये संदेश ही नहीं पहुंचेगा, ये इंपल्स ही नहीं पहुंचेगा कि भैया लंग्स या किडनी या हार्ट काम सही तौर से नहीं कर रहे हैं, तब तक कोई भी हार्मोन सेक्रेट नहीं होगा। और ये कम्युनिकेशन बनाए रखता है कौन? Nervous system.
Nervous system, nervous system, nervous system इन सभी के ऊपर नजर रखता है। वो कहता है लंग्स तुम काम कर रहे हो? वो कहता है हाँ साहब मैं काम कर रहा हूँ। कितने मिनट में कितनी बार? सर एक मिनट में बारह से सोलह बार। ठीक है नॉर्मल हो तुम। किडनी के पास गए, किडनी काम कर रहे हो? कौन गया? नर्वस सिस्टम गया भाई। चलो नर्वस सिस्टम मैंने बना दिया यहाँ पर। कौन है आपका? नर्वस सिस्टम है भाई, कैप लगा हुआ है बेहतरीन। और ये जाकर के सबसे पूछ रहा है लंग्स आप काम कर रहे हो? कहता हाँ साहब कर रहे हैं, अच्छा काम कर रहे हैं। किडनी के पास गया, ए क्या काम कर रहे हो? कहता सर मैं यूरिन का फॉर्मेशन कर रहा हूँ, मैं तो बना ही रहा हूँ यूरिन। तो कितना बार हो गया? पाँच सौ एम एल। अच्छा ठीक है ठीक है, काम करते रहो। हार्ट के पास गया, पूछ रहा है ए भाई साहब क्या हाल है? वो कहता ठीक है साहब, क्या कर रहे हो? कहता पंप कर रहे हैं ब्लड को। कि पंप कर रहे हो तो कितना कर रहे हो, एक मिनट में कितना निकाल लो? तो कहता सर एक मिनट में बहत्तर से पचहत्तर बार बीट कर रहे हैं। अब कितना निकाल रहे हैं आप अपने आप देख लो, है ना। That mean जब हम लोग पढ़ेंगे, जब हमने जब पढ़ाया है आप जाकर के वहां पर देखें, हमने बताया एक मिनट में या एक बीट में कितना ब्लड बाहर पंप होता है बॉडी के अंदर, ठीक है, ये मैंने बताया हुआ है। तो ये चीज यहां पर इंपॉर्टेंट रहती है। अब मान लो कि इनके बीच में कम्युनिकेशन गड़बड़ हो जाए। अब लंग्स क्या कर रहा है, जब ये नर्वस सिस्टम के लंग्स के पास उन्होंने पूछा भाई साहब क्या हाल चाल है? वो कहता ठीक है सर। तो ठीक तो नहीं लग रहे हो यार तुम। तो क्यों सर? क्योंकि एक मिनट में तुम्हारा बारह से सोलह बार ब्रीदिंग होना था और तुम बीस से बाईस बार कर रहे हो, ये क्या है भाई साहब बीस से बाईस बार क्यों? तो कहता सर दिक्कत हो रही है। कहता अरे दिक्कत हो रही है, रुको। लंग्स के लिए ये नर्वस सिस्टम जाएगा किसको लेकर के? इंफॉर्मेशन को लेकर के ब्रेन के पास, दैट मींस एंडोक्राइन सिस्टम के पास। ब्रेन क्या करेगा लंग्स के लिए, जो यहां पर आप देखेंगे कि जो डिसएडवांटेज हुआ है, डिसेबिलिटी हुई है, जिसके कारण ब्रेन हमारा क्या करेगा, हार्मोन्स को सेक्रेट कर देगा। हार्मोन जाएगा कहां पर? लंग्स के पास, और कहेगा ए भाई साहब होश में, अगर आप सही काम नहीं करेंगे तो हम आपको इंजेक्शन लगा देंगे, ठीक है। और ये हार्मोन इसको डराता है, मीन्स ये इसके ऊपर वर्क करेगा और वर्क करके ये बीस से बाईस बार जो ब्रीथिंग कर रहा था अब वो नॉर्मल हो गया, तो बारह से सोलह बार ठीक है, नॉर्मल है। हार्ट आप रनिंग करके आते हैं, एक नॉर्मल कंडीशन से चेंज हो जाती है। हार्ट आप रनिंग करके आते हैं तो हार्ट बीट बढ़ जाती है, लेकिन क्या रनिंग करने के बाद हार्ट बीट बढ़ी रहती है? नहीं ना। तो क्या होता है, वो ठीक हो जाता है, एक नॉर्मल कंडीशन में आ जाता है। कब? जब हार्मोन जाकर के काम करेगा उसके ऊपर, कहेगा भाई साहब अब ठीक हो जाओ। किडनी ज्यादा यूरिन पास आउट कर रहा है बॉडी से, तो हमारा बॉडी डिस्टर्ब हो जाता है, नर्वस सिस्टम बोलता है भाई साहब से, ए भाई साहब देखो क्या हाल चाल है। तो ब्रेन जाता है, ब्रेन क्या करेगा, हार्मोन, ब्रेन अपने आप नहीं जाता है, हार्मोन निकालेगा, हार्मोन जाएगा हालचाल लेने के, अच्छा ये दिक्कत है, तो फिर फटाफट क्या करता है, हार्मोन्स को सेक्रेट करता है और हार्मोन इसके ऊपर वर्क करता है, किडनी ठीक हो जाता है। तो ये सारे ऑर्गन बच्चों एक दूसरे के साथ में कम्युनिकेट करके, इंटीग्रेट करके वर्क करते हैं। और जब नर्वस सिस्टम और एंडोक्राइन सिस्टम ये दोनों एक दूसरे को कंट्रोल करते हैं और ये दोनों क्या करते हैं, एक दूसरे को कोऑर्डिनेट करते हैं, और दोनों जब एक साथ काम करते हैं ना, तो इसको हम लोग इंटीग्रेटिंग सिस्टम कहते हैं।
इंटीग्रेटिंग सिस्टम कहते हैं, याद रखिए। तो ये तो बात हो गई हमारे कुछ खास बात। अब हम लोग अगर nervous system की बात करें, किसकी बात करें बच्चों, क्योंकि मैंने आपको बताया ओवरऑल हम लोग यहाँ पर ओवरव्यू लेंगे पूरा, तो ओवरव्यू ही यहाँ पर चल रहा है। हम लोग nervous system की बात करें तो नर्वस सिस्टम वर्क कैसे करता है, तो वर्क करने के लिए यहाँ पर ये वर्क कैसे करेगा पहले, है ना, ये समझ लेते हैं, उसके बाद हम देखेंगे कितने टाइप का होता है, वर्क कैसे करता है। तो देखिए, सबसे पहले हमारे बॉडी में या नर्वस सिस्टम को, नर्व टिश्यूज को स्टिमुलस की रिक्वायरमेंट होती है। जब स्टिमुलस मिलता है, जब स्टिमुलस मिलता है, जैसे कि मान लो सपोज that, let support आप इमेजिन करें कि आप बैठे पढ़ाई कर रहे हो या कहीं आप बैठ करके गपशप कर रहे हो, बातें कर रहे हो, और इवनिंग का टाइम है, उस समय मच्छर ज़्यादा होते हैं, और वो एक मॉस्किटो आकर के आपके पैर में उसने बाइट करना शुरू किया, आपके ब्लड को शक करना शुरू। आपका पूरा ध्यान होता है जिस व्यक्ति से आप बात कर रहे होते हैं उधर, आपको पता ही नहीं कि मच्छर काट रहा है भाई। फिर क्या होता है कि हमारा nervous system, यानी कि जब उसको स्टिमुलस मिलता है, जब पेन होता है, जब सलाइवा हमारे बॉडी के अंदर डालता है मॉस्किटो, एक जलन होती है, और जब वो जलन होती है ना, तो वो जलन एक स्टिमुलस के रूप में काम करती है। किस रूप में काम कर रही है? स्टिमुलस के रूप में। और ये स्टिमुलस रिसीव किया जाता है रिसेप्टर्स के द्वारा। ये स्टिमुलस किससे रिसीव किया गया? रिसेप्टर्स के द्वारा, जो हमारे बॉडी के अंदर ऑलरेडी पाए जा रहे हैं। ये रिसेप्टर्स के द्वारा जैसे रिसीव किया गया, ये रिसेप्टर क्या करता है, इस स्टिमुलस या इस इंफॉर्मेशन को कि मॉस्किटो बाइट कर रहा है पैर में, इस चीज को कहां भेज देगा? सीएनएस के पास। सीएनएस बोले तो central nervous system, मैं अभी आगे बताऊंगा। सीएनएस के पास भेज दिया, इसके पास भेजा, सीएनएस के पास भेज दिया, कहते भाई जाओ central nervous system के पास भेजा। central nervous system जाएगा दौड़ते दौड़ते ब्रेन के पास, यानी central nervous system इस इंफॉर्मेशन को पहुंचा देगा ब्रेन के पास, और अब ब्रेन क्या देगा? ऑर्डर। क्या देगा? ऑर्डर। किसको? हमारी बॉडी को। और हमारी बॉडी को अवेयर करेगा, भाई साहब आप इतने मग्न ना होइए बात करने में, आपके पैर में मॉस्किटो काट रहा है, ये डेंगू का हो सकता है, मलेरिया का हो सकता है, फाइले, फाइलेरिया का हो सकता है, आप बचें इससे। तो क्या होता है, हमारी तो कम्युनिक कम्युनिकेशन जो हम लोग कर रहे होते हैं, आपस में बात कर रहे होते हैं किसी दूसरे पर्सन से, वो तो चल रहा होता है, लेकिन हमारा जो हाथ खाली है वो क्या करता है, पट्ट से जाकर के उस मच्छर के बिल्कुल डायरेक्शन पे, बिल्कुल एकदम एग्जैक्ट वही लोकेशन पे जाकर के उसको मार देते हैं। अगर वो मग्न होता है ब्लड चेकिंग करने में, तब तो मॉस्किटो हाथ में आ जाएगा, आहा इतना खून पी लिया, छोड़ दिया उसके, हाथ साफ कर लिया ऐसे ही और बात करने लगे। समझ रही? मैं रियल लाइफ से आपको ये थोड़ा सा जागरूक कर रहा हूँ कि इस चीज़ से अगर आप समझें तो आपको अच्छे से नर्वस सिस्टम टॉपिक समझ में आएगा। अदरवाइज ये टॉपिक बहुत बहुत डेंजरस है। अधिकतर जो है ना इसमें टीचर्स हाथ ही नहीं डालते हैं, पढ़ाते ही नहीं हैं। और अगर मैं यहाँ पर पढ़ा रहा हूँ तो बहुत इंटरेस्टिंग तौर से पढ़ा रहा हूँ बच्चों, बड़ा मजा आने वाला है। तो स्टिमुलस यहाँ पर मिला हमको मॉस्किटो से, उसने काटना शुरू किया, रिसेप्टर्स ने रिसीव किया, मॉस्किटो काट रहा है, central nervous system को भेजी गई information, central nervous system direct brain से कनेक्ट होता है, ब्रेन के पास ये इंफॉर्मेशन गई और ब्रेन क्या करता है, फटाक से ऑर्डर देता है, ए हाथ खाली मत रहे, जाओ उस मच्छर को मार। तो हाथ चला जाता है मच्छर को मारना, हम अपनी बात करते हैं, हमें बिना डिस्टर्ब किए हुए, हमारे ब्रेन को बिना डिस्टर्ब किए हुए, जहाँ पर उसने बहुत अच्छी बात चल रही होती है उसको डिस्टर्ब किए हुए ऑर्डर मिला और ऑर्डर गया, पट्ट से मच्छर को मार दिया। सिंपल है। और ये काम बहुत स्लो नहीं होता कि ये गया स्टिमुलस, ये ये स्टिमुलस मिला, फिर ये ऑर्डर धीरे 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 यहाँ से चलेगा जाएगा स्पाइनल कॉर्ड में, फिर ये स्पाइनल कॉर्ड से जाएगा ब्रेन के पास, ब्रेन देखेगा अच्छा मच्छर काट रहा है, जाओ हाथ धीरे धीरे जा रहा है, ऐसा नहीं, ये बहुत ही फास्ट और इमीडिएट होता है। पता ना, ये कंट्रोल कोऑर्डिनेट करता है नर्वस सिस्टम, और इसका जो रोल होता है वो इमीडिएट होता है, दैट मीन्स फास्ट होता है, एग्जैक्ट होता है और शॉर्ट लिव्ड होता है। मच्छर मारने के बाद हम बात करने लगते हैं ना, उस प्रक्रिया को देने के बाद में हम अपने मग्न हो जाते हैं अगेन अपने मित्र के साथ, बराबर। इतना समझ में आया मेरा भाई? चलो अब हम लोग बात करते हैं थोड़ा नर्वस सिस्टम के टाइप की, कि नर्वस सिस्टम कितने टाइप का हो सकता है या नर्वस सिस्टम में क्या क्या पाया जाता है, हम ये बात करेंगे। तो जब हम नर्वस सिस्टम की बात करेंगे, नर्वस सिस्टम, तो नर्वस सिस्टम दो प्रकार का होता है। एक्चुअली नर्वस सिस्टम दो प्रकार का होता है, एक तो सी एन एस होता है और दूसरा होता है पी एन एस। सी एन एस कहने का मतलब होता है central nervous system, central nervous system, और पीएनएस का मतलब होता है peripheral nervous system.
peripheral nervous system. क्या होता है सीएनएस और क्या होता है पीएनएस? central nervous system और पेरिफेरल। पेरीफेरी कहने का मतलब हो गया साइड साइड, यानी कि एक central nervous system होगा इस तरीके से, एक सेंटर में पाया जाएगा पूरा, और इसके साइड साइड में क्या होगा, पेरिफेरल होगा। इसके साइड में भी न्यूरॉन्स निकले होते हैं, नर्व फाइबर्स निकले होते हैं, इसको peripheral nervous system कहते हैं। और स्पाइनल कॉर्ड के अंदर, स्पाइनल कॉर्ड के अंदर या स्पाइनल कॉर्ड जो होता है हमारा, वो central nervous system कहलाता है इस तरीके से। तो ये सीएनएस हो गया और ये पीएनएस, पीएनएस पेरिफेरल फॉर्म में, लेटरल फॉर्म में है, ठीक है। और सेंट्रल में एक नर्व, इनका पीएनएस का कंबाइंड एक सेंटर में क्या होता है, सिस्टम पाया जाता है, जिसको हम लोग पीएनएस कहते हैं, सॉरी सीएनएस कहते हैं, central nervous system कहते हैं। अब अगर अपन लोग central nervous system की बात करें, केंद्रीय तंत्रिका तंत्र इसको हिंदी में कहते हैं, किसकी बात करें, केंद्रीय तंत्रिका तंत्र, और इसको हम लोग बोलते हैं परिधीय, परिधीय तंत्रिका तंत्र। तो बच्चों अगर हम लोग जब सीएनएस की बात करेंगे, central nervous system की बात करेंगे, तो central nervous system क्या होता है, सीएनएस क्या होता है, इसके बारे में समझ लीजिए। देखिए शॉर्ट फॉर्म में मैं सीएनएस लिखूंगा तो आप लोग घबराइएगा नहीं। देखिए सीएनएस क्या है, इसको एक्चुअल में central nervous system कहते हैं। तो सीएनएस की अगर अपन लोग बात करें तो सीएनएस भी दो टाइप का होता है। सीएनएस में हम दो चीज पढ़ेंगे एक्चुअल में, central nervous system में दो चीज पढ़ेंगे, एक तो ब्रेन पढ़ेंगे, ठीक है, ब्रेन आता है इसके अंतर्गत, और दूसरा हम लोग यहाँ पर स्पाइनल कॉर्ड पढ़ेंगे, स्पाइनल कॉर्ड, बराबर। इसमें हम दो चीज पढ़ेंगे, central nervous system में दो चीज पढ़ेंगे, ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड पढ़ेंगे। peripheral nervous system की बात करें तो पीएनएस यानी peripheral nervous system, परिधीय तंत्रिका तंत्र में हम दो चीज पढ़ेंगे, यहां पर भी दो चीज पढ़ेंगे। एक तो हम यहां पर पढ़, क्योंकि ओवरव्यू लेंगे हम डायरेक्ट यहां पर सीएनएस को अभी स्टार्ट नहीं करेंगे, ओवरव्यू ले रहे हैं। इसमें हम लोग क्या पढ़ेंगे, पीएनएस में ओवरव्यू, that means यहां पर peripheral nervous system में हम लोग दो भाग पढ़ना है, एक तो पढ़ना है क्रेनियल, क्रेनियल नर्व्स, एक क्रेनियल नर्व्स पढ़ना है, दूसरी जो नर्व्स पढ़नी है, दूसरी जो नर्व्स पढ़नी है उसका नाम है स्पाइनल नर्व्स, स्पाइनल नर्व्स। हम लोग अगर यहां पर क्रेनियल नर्व्स की बात करें तो इसको हम लोग हिंदी में बोलते हैं कपालीय तंत्रिका, जो हमारे पूरे क्रेनियम कैनाल में पाई जाती है, हेड में पाई जाती है, इसको हम लोग कपालीय तंत्रिकाएं हिंदी में कहते हैं, ठीक है। और स्पाइनल नर्व कहने का मतलब स्पाइनल कॉर्ड में या रीढ़ की हड्डी में, मेरुरज्जु में जो पाई जाती है, इसको हम लोग बोलते हैं मेरु रज्जु तंत्रिकाएं।
यहां मैं आपको एक बता दूं, क्वेश्चन आता है कि क्रेनियल नर्व्स कितने जोड़ी होती हैं। तो ह्यूमन बीइंग्स की अगर अपन लोग बात करें, मनुष्यों की बात करें, तो ह्यूमन में जो क्रेनियल नर्व्स होती हैं ये बारह जोड़ी होती हैं, ट्वेल्व पेयर्स, राइट। और स्पाइनल नर्व्स की बात करें तो स्पाइनल नर्व्स ह्यूमन बीइंग्स में, ह्यूमन के केस में ये करीबन थर्टी वन पेयर्स होती है, इकतीस जोड़ी, ठीक है। तो बारह जोड़ी क्रेनियल नर्व्स पाई जाती हैं और इकतीस जोड़ी स्पाइनल नर्व्स पाई जाती हैं। अब जो पीएनएस है ना, peripheral nervous system, इसमें दो चीज पढ़ना है अपन को, ठीक है। तो पीएनएस जो है इसमें दो चीज संबंधित हैं, पीएनएस में दो चीज संबंधित, एक तो क्रेनियल नर्व्स और स्पाइनल नर्व्स को पढ़ना है, लेकिन पीएनएस में ऐसे लिख लें, यहाँ पर मैं कलर डिफरेंट ले लेता हूँ, क्या बना करके लिख लें, पीएनएस peripheral nervous system से दो चीज दो चीज संबंधित होते हैं। peripheral nervous system से दो चीज संबंधित होते हैं। एक तो आपका होता है, पहला जो आपका है उसका नाम है sensory nerve fibre, sensory nerve fibres, ठीक है। इसको हिंदी में हम लोग बोलते हैं संवेदी तंत्रिका तंतु। और जो दूसरा होता है, अच्छा, सेंसरी नर्व फाइबर्स को हम लोग यहाँ पर एफरेंट नर्व फाइबर के नाम से भी जानते हैं, अफरेंट नर्व फाइबर्स, यानी कि अभिवाही तंत्रिका तंतु, राइट। ये सेंसरी नर्व फाइबर या अफरेंट नर्व फाइबर क्या काम करता है भाई, है ना, इसका मेन फंक्शन क्या होता है, तो आप इसमें लिख सकते हो कि they they are conduct they are conduct impulse from sensory organ या रिसेप्टर टू सीएनएस, यानी कि हम ये कह सकते हैं, हम ये कह सकते हैं कि यह फाइबर्स यह फाइबर्स यह फाइबर्स इंपल्स को इंपल्स को ग्राही अंगों, that mean sensory organ, sensory organ या इसको हम लोग रिसेप्टर भी कहते हैं, है ना, रिसेप्टर्स से रिसेप्टर्स से सीएनएस central nervous system पर लाते हैं।
तो इन फाइबर्स का, इन फाइबर्स का मेन फंक्शन क्या है समझिए। इन फाइबर, सेंसरी नर्व फाइबर या अफरेंट नर्व फाइबर का मुख्य कार्य होता है कि जो भी इंपल्स हमको मिलता है या जो भी स्टिमुलस मिलता है वो सेंसरी ऑर्गन के द्वारा central nervous system पे लाया जाता है। यानी कि इंपल्स को central nervous system को भेजा गया कि भाई देखो ये आया है कुछ इंफॉर्मेशन, और central nervous system सीधे पहुंचा देता कहां पर, ब्रेन के पास। तो ये काम होता है किसका, सेंसरी नर्व फाइबर का, इंपल्स को, इंपल्स को सेंसरी ऑर्गन से या रिसेप्टर से सीएनएस पर लाना। दूसरे जो यहां पर पाए जाते हैं, सेकंड, दूसरा जो यहां पर पाया जा रहा है फाइबर, उसको हम लोग बोलते हैं motor, motor nerve fibres, motor nerve fibres, that means चालक तंत्रिका तंतु, चालक तंत्रिका तंतु, इसे चालक तंत्रिका तंतु कहते हैं, मोटर नर्व फाइबर्स कहते हैं, राइट। या मोटर नर्व फाइबर्स को हम लोग इफ्रेंट, उसे अफरेंट, इसे इफ्रेंट नर्व फाइबर के नाम से जानते हैं। दैट मीन्स अपवाही, तो अभिवाही कहते हैं इसको, अपवाही तंत्रिका तंतु के नाम से जानते हैं। इनका क्या काम होता है भाई, इनका क्या काम होता है, है ना, तो इनके बारे में लिख लीजिए, इनका मेन फंक्शन, ठीक है, लिखें, यह, यह फाइबर्स, <clears throat> यह फाइबर्स लिख लें, हाँ ठीक है, लिखें, यह fibres they conduct impulse from CNS to efferent या इफेक्टर ऑर्गन, ठीक है। यह फाइबर्स, यह फाइबर्स इंपल्सेस को, इंपल्सेस को सीएनएस से, central nervous system से इफेक्टर ऑर्गन, इफेक्टर ऑर्गन जिसको हम लोग हिंदी में कहते हैं प्रभावी अंग, जहां पर वो प्रभावित हुआ है, प्रभावी अंग पर लाती हैं। यह फाइबर्स इंपल्स को सीएनएस से इफेक्टर ऑर्गन पर लाती हैं, ठीक है। अब इंपल्स की बात करें, सॉरी पीएनएस की बात करें तो पीएनएस दो प्रकार का होता है। पीएनएस कितने प्रकार का होता है? परिधि तंत्रिका तंत्र दो प्रकार का होता है। तो लिख लें, PNS peripheral nervous system, peripheral nervous system मुख्यतः दो टाइप का होता है, दो प्रकार का अब ये दो टाइप का कौन कौन सा होता है? तो पहला जो है इसको हम लोग बोलते हैं सोमेटिक, सोमेटिक न्यूरल सिस्टम, तो हम लोग बोलते हैं सोमेटिक न्यूरल सिस्टम। और दूसरा जो है वो है ऑटोनोमिक, ऑटोनोमिक nervous system. तो पीएनएस दो प्रकार का हो गया, सोमेटिक nervous system और ऑटोनोमिक nervous system, राइट। चलिए, तो ये जो सोमेटिक nervous system या न्यूरल सिस्टम है ये कैसा है भाई, है ना। तो सोमेटिक न्यूरल nervous system की बात करें या न्यूरल सिस्टम की बात करें तो क्या होता है, तो हेडिंग डाल दो छोटी सी, फर्स्ट सोमेटिक न्यूरल सिस्टम। इसका ओवरव्यू चल रहा है बच्चों, मैं चाहता तो यहाँ पर डायरेक्ट स्टार्ट कर सकता था, लेकिन ये पढ़ना और ये समझना बहुत ज़रूरी है। इसको हिंदी में हम लोग बोलते हैं कायिक तंत्रिका तंत्र, कायिक तंत्रिका तंत्र। क्या होता है कायिक तंत्रिका तंत्र, है ना। तो लिख लो इसमें पहला, यह, यह सिस्टम, यह सिस्टम वॉलंटरी मसल्स या वॉलंटरी यानी कि ऐच्छिक, यह सिस्टम ऐच्छिक वॉलंटरी होता है। पहली बात, यह सिस्टम कैसा होता है, वॉलंटरी होता है। ये करता क्या है, तो लिखो, यह सिस्टम, यह सिस्टम मुख्यतः इंपल्स को, इंपल्स को central nervous system से, इंपल्स को central nervous system से कंकालीय, कंकालीय पेशियों, स्केलेटल मसल्स, कंकालीय पेशियों मतलब स्केलेटल मसल्स पर भेजता है, पर भेजता है। यानी कि जो यहां पर सोमेटिक nervous system है ना, सोमेटिक जो बॉडी के ऊपर पाया जा रहा है, सोमा के ऊपर पाया, कायिक है ना, बॉडी, बॉडी nervous system जो है या बॉडी न्यूरल सिस्टम जो है, इसका मेन फंक्शन होता है, ये ऐच्छिक होता है। ये इंपल्सेस को क्या करता है, इंपल्सेस को, ये वॉलंटरी ऐच्छिक होता है, तो डेफिनेटली क्या होता है, इन इंपल्सेस को हम स्वायत्त रूप से भेज सकते हैं, यानी central nervous system से कंकाली पेशियों पर भेज सकते हैं। यानी कि हमें क्या करना है, अगर मान लीजिए कि हमको हाथ ऊपर करना है तो ऊपर चला गया, सामने लेना है सामने चला गया, तो सोमेटिक हो गया। हम ऐच्छिक फॉर्म में क्या करते हैं, अपने हाथ को इधर ला सकते हैं, इधर कर सकते हैं, इसे इधर कर सकते हैं, थप्पड़ मार सकते हैं आपके, ये नहीं मजाक कर रहे हैं भाई, आप बड़े दूर हैं, पास में होते तो आ जाता, दूर हैं आप, कोई बात नहीं। तो यह सिस्टम मेनली इंपल्सेस को सीएनएस से कंकालीय पेशियों that means skeletal muscles पर भेजता है, सीधी बात।
दूसरी बात अगर हम बात करें दूसरे पीएनएस सिस्टम की, तो उसको हम लोग बोल रहे हैं क्या, ऑटोनोमिक nervous system. तो सेकंड है autonomic nervous system. Autonomic nervous system को हम लोग बोलते हैं स्वायत्त, स्वायत्त तंत्रिका तंत्र, स्वायत्त तंत्रिका तंत्र, ठीक है। तो स्वायत्त तंत्रिका तंत्र क्या होता है, देखिए यह सिस्टम, यह सिस्टम इनवॉलंटरी, अनैच्छिक, हमारी इच्छा के विरुद्ध, यानी कि हमारी इच्छा के ऊपर काम नहीं करता, जैसे हार्ट की पेशियां होती हैं, अनैच्छिक होता है, इनवॉलंटरी होता है, पहली बात। दूसरी बात लिख लें कि ये करता क्या है, तो लिख लो यह सिस्टम, यह सिस्टम मुख्यतः इंपल्स को, यह सिस्टम मुख्यतः इंपल्स को सीएनएस से, central nervous system से smooth muscles, smooth muscles that means चिकनी पेशियों, चिकनी पेशियों स्मूथ मसल्स व ग्लैंड्स, ग्लैंड्स, अरे ग्लैंड्स, जिसको हम लोग बोलते हैं ग्लैंड्स मीन्स ग्रंथियों, ग्रंथियों पर ले जाता है, पर ले जाता है, राइट। ये, अ, इम्पल्सेस को क्या करता है, ये जो ऑटोनोमिक nervous system होता है ये इम्पल्सेस को क्या करता है, डेफिनेटली इनवॉलंटरी होता है, ये इम्पल्सेस को क्या करता है, सीएनएस के द्वारा, central nervous system के द्वारा स्मूथ मसल्स के पास ले जाता है और ग्लैंड्स के पास ले जाता है। इस बात को याद रखिएगा, स्मूथ मसल्स और ग्लैंड के पास ले जाता है कौन, इम्पल्सेस को, कौन, ऑटोनोमिक nervous system, जो पीएनएस का एक भाग है, बराबर। आगे एक और पॉइंट लिख लीजिए यहां पर, खास बात है कि ऑटोनोमिक, ऑटोनोमिक nervous system मुख्यतः दो प्रकार का होता है। नहीं, ऑटोनोमिक nervous system भी कितने टाइप का हो गया, दो टाइप का हो गया। तो ऑटोनोमिक nervous system को शॉर्ट फॉर्म में हम लोग बोलेंगे A N S, A N S, autonomic nervous system, बराबर। तो ऑटोनोमिक nervous system कितने टाइप का, दो टाइप का। एक तो होता है।
सिंपैथेटिक, सिंपैथेटिक nervous system और दूसरा होता है पैरासिम्पैथेटिक nervous system. इसको हिंदी में हम लोग बोलते हैं अनुकंपी तंत्रिका तंत्र और इसको हम लोग बोलते हैं परानुकंपी तंत्रिका तंत्र। तो अब बात आती है कि सिंपैथेटिक nervous system और पैरासिम्पैथेटिक nervous system क्या होता है। तो देखिए छोटा सा डिफरेंस है बस। सिंपैथेटिक nervous system की अगर अपन लोग बात करें, राइट, सिंपैथेटिक nervous system की हम लोग यदि बात करें तो हम कह सकते हैं, क्या कह सकते हैं कि यह, यह nervous system, यह nervous system, यह nervous system emergency, emergency condition में, यह nervous system इमरजेंसी कंडीशन में कार्य करता है। ठीक है, यह nervous system इमरजेंसी कंडीशन में कार्य करता है, यानी कि जब इमरजेंसी हो, जैसे इमरजेंसी कंडीशन कहने का मतलब क्या हो गया, इमरजेंसी, ये इमरजेंसी नहीं कि आपका एक्सीडेंट हो गया ये वो दुनियादारी, ऐसा नहीं। इमरजेंसी मीन्स हम ये कह सकते हैं कि मान लीजिए आप रास्ते पे जा रहे हैं और एक खतरनाक डॉगी आपके ऊपर दौड़ पड़ा, तो आप क्या करोगे, आप भागोगे काफी तेजी से। ठीक है, तो उस पीरियड में ये आपका सिंपैथेटिक nervous system काम करता है। दैट मीन्स उस डॉगी को देखने के लिए, और डॉगी को देखने के बाद में आपके बॉडी के अंदर अचानक से एनर्जी आ जाती है। अचानक से एनर्जी आने के बाद आप लंबी दूरी तक अपने प्यूपल से, अपनी आई से देख पाते हो, क्योंकि वो बड़ी हो जाती है और काफी दूरी तक आप देख पाते हो कि कितनी तेजी से हमको भागना है। आपके पैरों में दर्द नहीं होता है, फिर आप दौड़ने लगते हैं उस डॉगी से बचने के लिए जो आपके पीछे पड़ा है। तो उस पीरियड में सिंपैथेटिक nervous system काम करता है और इस सिस्टम के साथ साथ बहुत सारा हार्मोन भी सेक्रेट होता है, जिससे आप क्या है, सांस लेने में आपको दिक्कत ना हो, आप थके नहीं, और जो प्रतिक्रियाएं अचानक से हो गई उनको कंट्रोल भी किया जा सके। ठीक है, तो एंडोक्राइन सिस्टम भी साथ दे रहा होता है बराबर से। पैरासिम्पैथेटिक nervous system, जो इमरजेंसी कंडीशन में आपको भागना पड़ा था, वो इमरजेंसी कंडीशन जैसे ही समाप्त होती है कि हाँ कुत्ता काफी दूर है, आप पहुंच गए अपने मकसद पे कि हाँ कुत्ते ने नहीं काट पाया आपको, तो अब जो कंडीशंस आपके अंदर चेंजेस हुई थी, ठीक है, जो कंडीशंस आपके अंदर चेंजेस हुई थी उनको नॉर्मल करना, यानी इमरजेंसी कंडीशन से बाहर निकालना, तो ये पैरासिम्पैथेटिक nervous system का काम होता है। तो लिख लीजिए, यह nervous system.
इमरजेंसी कंडीशन से यह नर्वस सिस्टम इमरजेंसी कंडीशन से बाहर लाता है। That means bring out from emergency condition, work during emergency condition कौन करता है? सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम। और brings out from emergency condition कौन लाता है? Parasympathetic nervous system. अब हम लोग छोटा सा एक ग्राफ देख लेते हैं, उस ग्राफ से रिलेटेड हम लोग जो भी क्लासेस रहेंगे वो नेक्स्ट क्लास में करेंगे। अब हम यहाँ पर देखते हैं नर्वस टिश्यू क्या होते हैं, तंत्रिका ऊतक, इनके बारे में हमको स्पेशली पढ़ना है। अब नर्वस सिस्टम के बारे में अधिकतर जो ओवरव्यू था वो हमने ले लिया, अब हमारा मेन स्टडी ही अब चलेगा। तो मैंने बताया नर्वस टिश्यू, हम अगर नर्वस टिश्यू की बात करें तो हमारे बॉडी में नर्वस सिस्टम के अंदर जो नर्व टिश्यूज होते हैं, ठीक है, वो दो प्रकार के होते हैं, दो टाइप के होते हैं। एक तो आपका होता है न्यूरॉन, न्यूरॉन जिसको हम लोग नर्व सेल के नाम से भी जानते हैं, नर्व सेल्स, न्यूरॉन या नर्व सेल्स, दैट मीन्स तंत्रिकाएं कोशिका, तंत्रिका कोशिका। और दूसरा जो आपका है उसको हम लोग बोलते हैं न्यूरोग्लिया, न्यूरोग्लियल सेल्स, इसको हम लोग सपोर्टिंग सेल्स के नाम से भी जानते हैं, सपोर्टिंग सेल्स, बराबर, या सपोर्टिंग सेल्स, और न्यूरॉन या नर्व सेल्स। हम लोग न्यूरॉन की बात करें तो न्यूरॉन जो होता है ये structural functional unit of nervous system है। ये क्या है? Structural and functional unit of nervous system, पहली बात। अब दूसरी बात यह कि ये दो प्रकार का होता है। जो न्यूरॉन्स होते हैं इनमें दो भाग पाए जाते हैं, न्यूरॉन्स दो प्रकार के दो भाग पाए जाते हैं। एक तो आपका होता है साइटॉन, जिसको हम लोग सेल बॉडी के नाम से भी जानते हैं, सेल बॉडी, या इसको हम लोग सोमा के नाम से भी जानते हैं, या इसको हम लोग पेरिकैरियन के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, किस नाम से जानते हैं? पेरिकैरियन। तो साइटॉन को सेल बॉडी, सोमा, पेरिकैरियन के नाम से जाना जाता है। क्या होता है देखेंगे। और दूसरा जो भाग होता है उसको हम लोग बोलते हैं processes of neuron, that means neuron के प्रवर्ध, प्रोसेसेस ऑफ न्यूरॉन्स, या इसको हम लोग सेल प्रोसेसेस के नाम से जानते हैं, या इसको हम लोग न्यूराइट्स के नाम से जानते हैं। किस नाम से जानते हैं बच्चा? न्यूराइट्स के नाम से जानते हैं। अच्छा, जो यहां पर सेल प्रोसेसेस, सेल प्रोसेसेस या मैंने आपको बताया processes of, processes of neuron, right, या इसको हम लोग न्यूराइट्स कह रहे हैं, न्यूराइट्स। ये जो है ये मेनली दो टाइप के होते हैं, या इनमें दो भाग होते हैं, सेल प्रोसेसेस या न्यूराइट्स या प्रोसेसेस ऑफ न्यूरॉन्स में दो भाग होते हैं। एक तो होता है आपका डेंड्रॉइड, डेंड्रॉन, क्या होता है डेंड्रॉन, डेंड्रॉन में डेंड्रॉइड्स होते हैं, और दूसरा होता है एक्सॉन। एक्सॉन मेन फंक्शन होता है। अब इसके बारे में हम लोग आगे डिस्कस करेंगे। एक्सॉन को हम लोग नर्व फाइबर के नाम से भी जानते हैं, नर्व फाइबर्स के नाम से जानते हैं। तो बच्चों कंफ्यूज नहीं होना यार, आप दोबारा से भले ही इस लेक्चर को देखिएगा, लेकिन ये जो ओवरव्यू मैंने यहाँ पर दिया ये बहुत इंपॉर्टेंट है इस पूरे नर्वस सिस्टम चैप्टर को समझने के लिए। ये पूरी नींव है आपकी, ये मैंने नींव खोद करके भर दी है। अब इसके ऊपर हम लोग बिल्डिंग बनाना शुरू करेंगे। तो पहला जो हमारा टॉपिक रहेगा इसमें नेक्स्ट लेक्चर में, सेकंड लेक्चर में, वो रहेगा न्यूरॉन या नर्व सेल्स। तो न्यूरॉन क्या होते हैं, नर्व सेल्स क्या होते हैं, इनको हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद मेरे पे, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।